भारतीय CRICKET कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI दुनिया के सबसे रईस बोर्डों में से एक है। तो ज़ाहिर सी बात है, भारतीय क्रिकेटर्स भी दुनिया में सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाले खिलाड़ियों में शामिल होंगे। अब BCCI हर साल खिलाड़ियों के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट जारी करता है। बोर्ड खिलाड़ियों को चार ग्रेड में बांटता है। इसमें grade A plus, grade A, grade B और ग्रेड सी होते हैं। ग्रेड ए प्लस में खिलाड़ियों को सालाना सात करोड़, ग्रेड ए में पांच करोड़, ग्रेड बी में तीन करोड़ और ग्रेड सी में एक करोड़ रुपए सालाना मिलता है। ये वो रकम है जो खिलाड़ियों को मिलनी तय है, चाहे वो कितने भी मैच खेले। खिलाड़ियों को BCCI से मिलने वाले पैसे के अलावा मैच फ़ीस भी मिलती है। उन्हें एक टेस्ट मैच के लिए पंद्रह लाख रुपए, वनडे के लिए छह लाख और टी ट्वेंटी के लिए तीन लाख। अगर कोई खिलाड़ी प्लेइंग इलेवन में नहीं होता तो भी उसे मैच फ़ीस की पचास फ़ीसदी रकम मिलती है। खिलाड़ियों को इसके अलावा पैसे के मामले में BONUS भी दिया जाता है। ये वो इनाम होता है जो क्रिकेटर्स को मिलता है। भारत के ही पूर्व ओपनर आकाश चोपड़ा ने इस बारे में रोमांचक खुलासे किए हैं। आकाश चोपड़ा ने कहा है कि अगर कोई भी खिलाड़ी दोहरा शतक बनाए तो उसे सात लाख रुपए अतिरिक्त मिलते हैं, जबकि शतक जड़ने पे पांच लाख रुपए मिलते हैं। वहीं अगर किसी गेंदबाज ने पांच विकेट लिए हैं तो उसे पांच लाख रुपए BONUS मिलते हैं। ये मैच फ़ीस का हिस्सा नहीं होते। आर अश्विन ने इस साल के शुरू में चेन्नई के खिलाफ इंग्लैंड में टेस्ट मैच में शतक जड़ा था और कुल आठ विकेट लिए थे। आकाश चोपड़ा ने इसको लेकर संकेत दिए कि अश्विन ने उस मैच में 25 लाख रुपए कमाए होंगे। ये नहीं भूलना चाहिए कि BCCI ऐतिहासिक जीत के बाद भी BONUS देता है। इस साल की शुरुआत में Team India ने ऑस्ट्रेलिया में इतिहास रचते हुए बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी पर अपना कब्जा किया। इस जीत के बाद बोर्ड ने खिलाड़ियों को पांच करोड़ रुपए BONUS दिया। यानी BCCI अपने खिलाड़ियों पर पैसों की ऐसी बारिश करता है कि शायद ही दुनिया में कोई और बोर्ड हो जो ये करता होगा। स्पोर्ट्स डेस्क, khel varta।